सब्सक्राइब करने जा रहे हैं हमारा स्पियर्स स्पियर्स में हम अब तक नमबर 6 तक हम कंप्लीट करा चुके थे और हम चलते हैं अब डिस्टेंस बिट्वीन टू सेंटर्स के हमारे आर्टिकल पर और इसके बाद हम जो है आगी की कॉस्टेंस करेंगे तो आये चलिए यह टो बिटूइन जरूब को डिस्टेंस के बीच सेंटरॉफ स्पियर्स अब हमारा सब्सक्राइब कर देचिए एक तो आता है कि आपके दो स्ट्यों कहीं अलग-अलग जगे में वहा वह उस में आप आराम से निकाल लोगे कि आपके उन दोनों के स्पीयर के संटर दिये होंगे भी वा इस दिस्टेंस को देखते हुए आप एक कि कुंक्लूजन पर आ सकते हो कि अगर आपके स्पियर के बीच के संटर के बीच का डिस्टेंस या फिर आप क्या सकते हो कि distance between center of sphere becomes equal to radius 1 minus radius 2 यानि कि is equal to the difference between their radius ठीक तो उस case में क्या होगा या आप इस तरह से लिखीजिए difference of their radius अगर यह condition आपकी आती है तो आप इमेजिन करिए sphere हमारे होंगे किस तरह से ठीक तो हमारे जो sphere होंगे उस case में वह कुछ इस तरह से होंगे कि माल लेते हैं यह हमारा एक sphere होगा ठीक और इसके बाद अगर यहीं एक point पिटच करते हुए हमारा दूसरा sphere बन जाएगा ठीक इस स्पियर का सेंटर यह इस स्पियर का सेंटर यह ठीक इन दोनों के स्पियर के बीच का सब्सक्राइब जो हमारे इन दोनों रेडियस के डिफ्रेंस के इक्वल हो जाएगा तो इसका मतलब कि हमारा जो सरकल है वह हमारा जो है इंटर्नली टाच हो रहा होंगे एक दूसरे से ठीक मैं इसको इस तरह से समझाता हूं कि यह हमारों प्वाइंट पे आ गया है हम इस सरकल थो थोड़ा बढ़ा बना लेते हैं तब आपको अच्छा से समझ वें आएगा माल लेते हैं यह हमारा सरकल था ठीक अब इस वाले स्पियर का सेंटर यहां पे है ठीक है और इस वाले स्पियर का सेंटर हमारा यहां पे है इसको हम सीवन कह दिए इसको हम सीटू कह दिए अब यहां से यहां तक का डिस्टेंस हमारा हो गया और यहां से यहां तक का डिस्टेंस हो गया हमारा र्टू क्यों कि यह हमारा कि अगें अब इन दोनुं से बीच आहे यहां हमारा कितना आएगा इन दोनुं स्पीर के डिस्टेंस के बराबर आएगा यह माम यह कर देंगे तो यह जाएक और यही क्या हमारा इन दोनों स्पीर के सेंटर के वीच का डिस्टेंस है तो डिस्टेंस बिटुंइन द सेंटर ऑफ दे लिया है जब हमारे दिफरेंस आफ़ डेर रेडियस के बराबर हो जाएंगे तो यहां से क्या कंफ्लूजन निकलेगा कि सर्कल इंटर्नली सरकल एक दूसरे को इंटर्नली टच कर रहा है अब यह किसी एक पॉइंट पर हो रहा होगा तो वहां पर हमारी एक प्लेन भी आ सकती है वह प्लेन की एक्वेशन हमें निकालना आता है जो कि टैंजन प्लेन होती है अब चाहिए पर टैंजन प्लेन निकाले प्लेन हमारी सेम गाईगी चलिए यह चीज़ आप नोट कर लीजे इसके बाद हम चलते हैं कि कब हमारा सरकल एक्स्टर्नली टच करेगा और उसको भी डा कर देते हैं अब अगला आता है अगर अगर इस्टेंस बिट्वीन सेंटर ओफ स्पीर बिकम्स इक्वल तो दे सम अफ देर रेडियस जब उनके रेडियस के बराबर हो जाएगा इसको भी हम बॉक्स में करेंगे तब क्या होगा आएए देखते हैं कि यह हमारा एक सर्केल हुआ अब इसी से अच्छ करता हुआ हमारा दूसरा सर्केल होगा अच्छ कि अच्छ करता है एक सर्केल बड़ा है तो यह देख सकते हैं कि यह दोनों सर्केल हमारे च्छोटे बड़े हैं और दोनों संटर्स के बीच का दिस्टेंस हमारा प्लस और convention के बराबर होगा तीख याziękuję कि जहां से हमारा क्या निकलता है कि अगर हमारी ये condition आ रही होगी it stands between the center of both sphere becomes equal to the sum of their radius then in this case the spheres both the spheres the spheres touches each other each other externally एक्स्टेर्नली एक्स्टेर्नली मतलब बाहर से टच कर रहे हैं अब बना है प्रफेक्ट गोल चलिए यह यहां पर डिस्क्लेवर लगाके एक नोट करके लिख सकते हैं अपने लिए हिंदी में as a rough note होगी हो ठीक क्योंकि एक बार में इसे गलती हो गई थी ठीक है ना मुझे लगा था कि तो मैंने बराबर स्पियर्स बनाये है और आप बना के सेंटर कर दिया था औरраж कर दिया था और पिर कर दिया था कि सी 1 यह टूरकर लिये सेंटर्ट के बीच के ढुटरेंस अगर हमारा जो है नहीं में एक्स्टर्णी लिए और उसका मिड़ पॉइंट का वेक्टर निकाल लिया हमने अब मिड़ पॉइंट हमने सौल करके उस पॉइंट से पास करने वाली एक टैंजेंट प्लीन की एक्विशन निकालने को पुचा तो मैं लिख दी थी लेकिन वह गलत आया था क्यों कि देखिए जरूरी नहीं है कि हमारा यह जो रेडियस है और यह रेडियस बराबर हो जरूरी नहीं कि इन दोनों को जोइंट करने वाली लाइन के मिड़ पॉइंट पर ही हमारा पॉइंट ऑफ कॉन्टाक्ट मिड़ पॉइंट मिड़ पॉइंट पर सभी होगा होगा जब दोनों स्पियर्स का रेडियस है कि से इस तरह से अब अपनी लैंगज में जो है लिखी जेगा तो इसको नोट कर लीजे इसके बाद हम चलते हैं हमारे कुशन नंबर सब्सक्राइब आप अब आपने नोट कर लिया होगा इसको चलिए अब रख कर दे रहा है और आप इसके बाद हम चलते हैं कुशन नंबर सब्सक्राइब अब कर दो कर दो कर दो कर दो को कि कि अचलियए मैं कुशन नंबर सब्सक्राइब निख लेता हूं आप यह अमारा क्टिशेंट नंबर सभॉन था हुआ हिप और क्टिशन नंबर सब्सक्राइब इसो देप स्पिर्स इस this touches internally and find their point of contact internally कब टच करता था internally तब टच करता था जब उनके centers के बीच का जो distance है वो हमारे रेडियों के radius के difference के बराबर आ जाता है ठीक तो यहां से हम अपना solution लिखेंगे सबसे पहले एक गिवन आपको गिवन क्या है equation of spheres equation of spheres तो हमारे equation of sphere क्या गाएगी x square plus y square plus z square इकोई 64 x square plus y square plus z square is equal to 64 equation 1 हो गई है ठीक और दूसरी पहले है ठीक गिवन क्या है and x square plus y square plus z square minus 12 x plus 4 y minus 6 z plus 48 is equal to 0 ठीक यह हमारे दूसरी equation हो गई अब इस sphere का radius ठीक रेडियस अपहले हम center लिख लेते हैं तो इस sphere का center हमारा क्या होगा center होगा हमारा 0,0,0 ठीक और इस sphere का center क्या होगा इसका center होगा हमारा 6,2,3 ठीक यह हमारा क्या होगा center होगा इस sphere का अब इस sphere का radius कितना होगा तो रेडियस होगा हमारा root 64 र1 is equals to root 64 is equals to 8 ठीक और इसका हमारा रेडियस कितना होगा r2 under root of 36 plus 4 plus 9 और plus 48 48 minus 48 जाएगा ठीक तो 36 plus 4 plus 9 जाएगा तो र2 हमारा कितना जाएगा 1 ठीक तो इसका हमारा radius रहा है 8 और इसका हमारा radius 1 ठीक तो अब हमें क्या करना है देखिए अब इन दोनों के center की बीच के distance निकाल लेते हैं ठीक तो distance between their center distance between the center of both squares वो कितना है कामारा is equals to under root 6 का स्कूर 36 प्लस 9 प्लस 4 ठीक प्लस 4 नाइन बाद में आएगा और इन दोनों radius के difference अगर की बात करें तो हमारा कितना आएगा 7 आएगा तो यहां से हम प्रूफ कर सकते हैं हमको क्या प्रूफ करना है कि यह दोनों internally touch कर रहा है पहले तो पहला तो दिस्तंस बट्वें इस संटर और बोद इस पीड समारा इतना आया है ती दिफरेंस between their radius is equal to 7 ती तो यहां प्रूफ की दिस्तंस as it distance between the center of both spheres becomes equal to the difference between their radius between their radius take the sense distance between radius so both the spheres touches each other internally so both the spheres touches each other internally तो दोनों स्पीर से एक दूसरों को किस तरह से तच कर रहा हूंगे इंटर्नली टच कर रहा हूंगे यह हमने गुरूफ कर दिया अब आपको क्या निकालना है point of contact निकालना है तो जब हम point of contact निकालने की बात करते हैं तो यहां पर हमको डाइग्राम की जरूबत आती है कि यहां पर हम फिगर बना के समझते हैं तो हम अराम शप्न कोशन कर ले जाएंगे देखिए हम जानते हैं कि हमारे दोनों स्पीर कैसे हैं इंटर्नली टच कर रहा है एक दूसरे को इंटर्नली वह स्पीर टच कर रहा है तो यह देखिए अब हमको क्या निकालने कि यह जो point of contact है हमको यह point of contact निकालने हैं इस स्पीर का संटर यहां पर है इस स्पीर का संटर यहां पर है जीए इस तरह से है हमारा इस स्पीर का संटर हमारा यहां पर है और इस स्पीर का संटर हमारा यहां पर है अब ध्यान से देखिए यह दोनों सेंटर्स को चॉइन करने आले जो लाइन होगी हमारी वह हमारे इस आगे अगर उस लाइन को हम बढ़ाएंगे तो वह हमारे यह point of contact हमारा उसी लाइन पर लाए करेगा अगर यह होता है तो हमारा यह जो बड़े वाला स्पीर है इसका हमारा रेडियस क्या था इस वाले का अगरा रेडियस कितना था इतना था इतना था इस वाले का माइनस टू कॉआमा थी यह दोना हमारे सेंटर राय थे यानि कि हमको इस लाइन की एक्वेशन लिख लेनी है ठीक और उस लाइन पर लाइक करने वाला कोई भी point हमारा उस कि एक मतलब कि उस लाइन पर लाइक करने हाले कोई भी point हमारे किस फॉम में होगा महां से यह पता कर लेंगे फिर हमें इन दोनों sphere पर लाइक कर रहा है वह point तो किसी भी एक sphere पर लाइक कर वाकर के की value निकालेंगे और फिर वहां से हमारे जो point of contact हो हमारा निकल आएगा तो यह हम करते हैं यहां पर लिख लिए पॉइंट of contact के लिए तो यह हमारा क्या होगा देखिए सबसे पहले हमारा इस line की equation लिखेंगे थी तो equation of the line joining both the center तो कितनी होगी यहारी एक्स माइनस जीरो अपॉन में इस इकोस टू यह हमारी क्या हो जाएगी यह हो जाएगी अब देखिए इस लाइन पर लाए करने वाले कोई भी पॉइंट का हमारा जो कोडिनेट्स हो किस तरह से होता है तो अनी कोडिनेट अनी पॉइंट अनी किस कृण का होगा हो 6K 6K 6K, minus 2K 3K ठीक, इस फॉर्म का होगा as the point of contact lies on this line as the point of contact lies on this line, जैसे कि हमारा जो point of contact है, वो हमारा इसी line पर लाई करता है, so so we have the point of contact as 6K, minus 2K, 3K as it also lies on both the equations of the circle as it also also lies on both the spears लिख देते हैं both spears जहीं आरे हैं spears ठीक वो दोनों spears पर हमारा लाई कर रहा है तो हमारा क्या आजाएगा मैं यहां से अप कोशन निटार दे रहा है हमें क्या करना है, दोनों spears की में से कोई भी एक spears की equation लेनी है और वहाँ पर x, y, z की जेगे पर हमको इसके coordinates रख देने हैं वहाँ से हमको क्यकी value मिल जाएगी और k की value मिलते ही फिर हमारा यह point पर k की value लिख देनी है तो अगर हम रखेंगे x square 36 k square plus y square 4 k square plus 9 k square हो जाएगा 3 is equals to 64 यहां से हैं क्यार k square common ले लेंगे कितना हो जाएगा 40, 49, 49 is equals to 64 तो k is equals to 64 बटे 49 अब क्या करेंगे k square is equals to k हमारा कितना जाएगा k will be equal to plus minus of 8 upon 7 यह हमारी k की value आ गई अब हम इसमें से plus वाला consider कर लेते हैं और अपने point निकालने कोशिश करते हैं तो point of contact will be point of contact will be हमारा point of contact क्या होगा वो आ जाएगा हमारा 6 8 upon 7 6 8 48 by 7 वामा तो जा माइनस 16 upon 7 8 3 24 upon 7 यह हमारा point of contact आ जाएगा एक बार चेक कर लेता हूं आँ तब तक आप इसको तो नौट कर लीजे तो इसको चलते हैं अपने अपने कंसेप्ट पे यहां पे हमारा एक कंसेप्ट नौट कर लिया होगा आता है angle of intersection of spheres यानि कि हमारे 2 spheres जब intersect करते हैं तो उनके बीच का angle क्या होता है 2 spheres की बीच का sphere तो हमारे किसी भी तरह से intersect कर सकते हैं चाहे ऐसे करें चाहे हमारे spheres ऐसे intersect करें चाहे हमारे spheres ऐसे intersect करें तो नहीं उनके बीच कभी हमारा एक angle निकालने का अलग तरीका होता है ठीक इस आर्टिकल में हम वो तरीका सीखेंगे ठीक और फिर हम जानेंगे कि अगर 2 spheres के बीच का angle 90 डिगरी है तब वो spheres orthogonal spheres के लाएंगे ठीक और किसी भी given sphere का orthogonal sphere निकालने की भी टेकनिक हम सीखेंगे ठीक है तो चलिए हम चलते हैं अपने अगले पार्ट में कि हो कि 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 अपखला अगला स्टाइब एंगलों अगल्डाइब नगलों पैनकर्फयड दीर्ट के इस थे फा टानलों अगलों और तेक्टिंट्न मानल टॉ आज फूस तटिसल्ड में उड़ा मिंदोग Erल्ध स्टूरीग ओंट फ। एंगलों अबिसल्डेmost पूसी अड़.. सबसे पहला तरीका इसमें जो होता है वह ता है कि ये स्पेर है मान लेखते हैं कोई हमारा अगर इंटरसेक्ट कर रहा है एक हमारा और ये हमारा दूसरा स्पीर ना इन दोनों के common point पे जहाई इसकी tangent plane आएगी और इसी point पे इस sphere के लिए जो मारी tangent plane आएगी इन दोनों plane की बीच का जो angle होगा वह हमारा क्या होता है वह हमारा angle होता है इन दोनों तो इस वाला प्लेंगलर होता है यह हमेशा जार फैंडिकूलर रहेगा हमारे एंगल थेे ते बीच के आएंगल वह यह तो इन दोनों कि बीच का एंगल भी हमारा क्या देदेगा इन दोने स्पियर्स की बीच का एंगल कहलाएगा ठीक वही सेम एंगल आएगा और बस यही दो तरीका होता है ठीक यह दो तरीके से हमारा एंगल डिफाइंट किया जाता है अब देखिए आप कोई भी एक तरीका ले लिजे ठीक मैं यह कहूंगा कि जो है कि आप यह वाले लिए तो ज्यादा वेटर रहेगा यह रेडियस वाला कि इसका संटर यह कोई भी एक कॉमन पॉइंट कीजिए ऐसा पॉइंट जो कि हमारे दोनों पॉइंट लेंगे आप कोई भी एक और उस पॉइंट पे आप रेडियस कीचेंगे तो जो एंगल आएदा आपका वह हमारा क्या होगा इन दोनों पॉइंट के बीच का एंगल होगा ठीक है तो आइए चलिए यहां पर हम लिख लेते हैं जितने भी तरीके से इसको डिफाइंट किया जाता है चीक तो यहां पर लिखेंगे तेहला यहां अगल अफिय स्विय और लाव तुयु इन टेहलायोच अंगल विंटर्सकिंगंगे Уगधिय तूहँ किया एंगल अंगल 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 स्थ तूहँ और्सपर्सि औल, इन व पॉग्जु खेशए वा-स मुग्जु वा-दॉट्स् as angle between the tangent plane between the tangent plane at a common point कि कॉमन पॉइंट के बीच का एंगल और दूसरा जो हमारा रहता है मुख्या रहता है कि एंगल आप इंटर्सेक्शन कि एंगल और दूसरा तूसरा रहता हम कि एंगल गदाओ नच्ट रहता है मुख्या प्राइब का व्या दूसरा इंगल तूसरा रहता है मुख्या और रहता है is also defined as इस अगल बिट्वीन रिडियस अगल बिट्वीन रिडियस अगल बिट्वीन डियर अट वान पॉइंट इनके कॉमन पॉइंट पे इन दोनों की बीच का एंगल हमारा माल लेते हैं अगर थीटा है तो थीटा कहला है जाएगा कि इस रिडियस मतलब इन दोनों स्पीर की बीच का एंगल है ठीक अब भले ही एक स्पीर बड़ा हो और एक स्पीर छोटा हो ठीक है ना यह चोटा यह बड़ा अला है तब भी जो है इनके कॉमन पॉइंट पे अगल बनेगा यह होगा क्या हमारा यह होगा हमारा एंगल बिट्वीं दिश्टु स्पीर चाहिए अब बात आती है कि दो इंटर्सेक्टिंग स्पीर के बीच के एंगल अगर 90 डिग्री होगा तब उन दोनों स्पीर को क्या कहेंगे और्थोगोनल स्पीर कहेंगे चली हम रिक लिदे हैं यह जैने बिल्टेशा यहीं पर लिख लेते हैं इस धा एंगल ऑप इंटर्सेक्चन वे को स्पीर is pi by 2 then such sphere is called is called orthogonal sphere तो अधिक उस तरह के उन स्पीर को क्या कहेंगे और तो निस पिएर्स कहेंगे निजेगा इस पियर्स कह रहा है यानि कि उन दोनों स्पीर्स को मौट विश्विट कहेंगे ठीक तो इसको नोट कर लीजे आप और इसके बाद हम चलते हैं हमारे कंडिशन ऑफ और्थोगोनल्टी पे एक का हमारे मतलब जो और कहते तो है 90 डिग्री बट हमारा एक रिटेन फॉर्म भी आजाए तो ज्यादा बेटर रहेगा वही आपको याद करना है कि यह समझने के लिए आपको दिमास में बना ही रखना पड़ेगा बट एक कंडिशन आती है वह आपको याद मतलब उसको एक छोटा चाएक्सप्रेशन होते हैं बस याद करना था आपको इसको नोट कर लिए आप तो तर तक कि अ क्दद fulfillते हैंाven हो कि अ कर दो पको आपके कि यह आपको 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 वाद तर चारे यह की आपको तर मही आपको याद हो इस फर था है तो आपकोだ आ का दो जट आपको वाद कि यह साक्वशन हो ऊबजराओगा परी अँशन हो एक्षवरेशन हैं कर दो को इस यह केंघ हैं संब्सक्रेचिय में कि यह तो कि में और दोगारी कि ऐड़ों किनिशन ऐड य जो इसको आप दॉक्टर और्थोमस समझ लीजेगा तो चलिए हम साफ साफ जानते हैं कि और्थोगनल स्पिर्स हमारे वही स्पिर्स होते हैं जो इंटर्षेट करके नांती डीगिरी अंगल बना रहे होते हैं सबसे पहले दिगरी एक कृइंट ले Congratulations त्यों डाइग्राम बनाने का एक तरीका रहता है एक पॉइंट लीजे एक लाइन आप ऐसे खीज़ दीजे और एक लाइन आप छोटी सी 90 डिग्री के कोंड पर खीज़ दीज़े ठीक अब क्या करना है यहां से एक स्पीर आपको ड्रॉ कर देना है अब उसके बाद आप अंदाधन में स्पीर बना ले जाओगे आपको हल्की पेंसिल से ड्रॉ करना है और फिर आप अराम से जो है ऑर्थोगनल स्पीर्स ड्रॉ कर लोगे हाँ कॉपी में थोड़ा मुश्किल होता है बोल्ट पर आसान हो जाता है मुश्के बोल्ट बना लेता है जाओगे जाओगे है झाल चलिए तो यह हमारे और्थोगोल स्पियर्स बन गए जिनके अगर हम किसी कॉमन पॉइंट पे उन दोनों के रेडियस के बीच का एंगल निकालेंगे तो वो कितना आ रहा है 90 डिग्री आ रहा है इसको हम कह देते हैं सीवन इसकों कह देते हैं सीटू ठीक अब देखिए माल लेते हैं लेक्ट अब बोट भी स्पियर्स बोट भी स्पियर्स भी माल लेक्ट है कि हमारे दोनों स्पियर्स की जो एक्वेशन है वह क्या है जो हमारे दोनों स्पियर्स उनकी एक्वेशन आप्माल लेते हैं कि है पहले कि हमाल लेते हैं x2 plus y2 plus z2 plus 2 u1 x plus 2 v1 y plus 2 w1 z plus d1 is equal to 0 ठीक और दूसरे की है and x square plus y square plus z square plus 2 u2 x plus 2 v2 y plus 2 w2 z plus d2 is equal to 0 equation number 1 equation number 2 ठीक यह आपकी 2 equation हो गई और यह दो spheres की equation आप इस तरह से लिखेंगे ठीक है यह हो गया है आपका sphere 1 S1 और यह हो गया आपका sphere 2 S2 अब अगर हम यह triangle देखें इस point को माल लेते हैं हमारा जो है point of contact है P ठीक अगर हम P C1 C2 देखें यह triangle देखें हैं तो यह हमारा 90 degree triangle है 90 degree के angle contain करने वाला triangle है और यहाँ पर हमारा Pythogoros theorem लगता है ठीक तो देखिए CP हमारा क्या है sphere 1 का radius है और C1 P हमारा sphere 1 का radius है और C2 P हमारा sphere 2 का radius है ठीक तो यहाँ पर हम यह लिखेंगे इन triangle प्यरल प्यदय करते कर दो यहँ कि अगर से लिए और प्यद प्यदेगर ठीक प्यदेगर काई ट्यदेग्पफ। प्लस पी ची टू स्क्वाइर है सिपोस्टू सीवन सीटू स्क्वाइर थिक तो सी वन सीटू हमारा क्या होगा देखते हैं है सीवन सीटू हमारा होगा सेंटर के बीच का डिस्टेंस ठीक सेंटर के बीच का डिस्टेंस कितना है इसका सेंटर है स्पीर वन का सेंटर यहां पर हम साइड में लिख लेते हैं सेंटर ओफ एस उन ग्हörण एक सेंटर यह मौन खि Shout out मैंस व्त ओन क्रिए निर जाव एस टू तो टेमेंट कितना है माइनस यूटू विट्व मा माइनस ड्वली यह मारे सेंटर मतब स्पियर टू के सेंटर के कोडिनेट्स हैं ठीक अब कि अब सीवन सीटू निकाल रहे हैं तो यहां फिर सिंस सीवन सीटू इस इकोल स्टू माइनस फिर नेकि प्लस उफ युवन स्टू बल्राइब अब U1-U2 काउल स्क्वाइर प्लस V1-V2 काउल स्क्वाइर प्लस W1-W2 काउल स्क्वाइर यह हमारा क्या आ गया C1-C2 आ गया इसका अंडरूट इन दोनों के बेच का डिस्तन्स आ गया अब अगर स्क्वाइर करते है तो C1-C2 क्या आ जाएगा अंडरूट हड़ जाएगा हमारा चलिए रूट हड़ गया तो हमारा C1-C2 यह आ गया अब PC1 और PC2 कितना आएगा तो PC1 हमारा उसका पहले स्पेर का रिडियस है तो PC1 कितना होता है इस इस इपोस्तिव अंडरूट आफ यूवण स्क्वार यूवण स्क्वार प्लस डवलोग एडिवन स्क्वार माइनस दीवन ठीक और सिमिलर लिए अब हम इनकी वैलिए अगर यहां पर इस एक्वेशन में रखते हैं अगर हम इनकी वैलिए इस एक्वेशन में रखेंगे हैं तो क्या मिलेगा तो हमको मिलेगा यूवण स्क्वार में रखेंगे हैं रखेंगे हैं रखेंगे रखेंगे कि रखेंगे हैं यह U1-U2 का होल स्क्वायर है यानि की U1 स्क्वायर प्लस U2 स्क्वायर U2 स्क्वायर माइनस 2 U1 U2 इसको में टाइग्राम इटार दे रहा हूं हो प्लस V1 स्क्वायर प्लस V2 स्क्वायर माइनस 2 V1 V2 प्लस W1 स्क्रार माइनस 2 W1 W2 ठी ceiling तो यू 1 यू 2 यू 1 यू 2 गांसल वी 1 वी 2 वी 1 वी 2 कैंसल डवर डवल व्लू 2 ओर डवलू 2 अब डीवन डी 2 को उधर रहे जाते हैं और 2 रिचाहां टो वीवन वीटू और माइस तू यू एधर ले आता है तुई यू वन यू तू प्लस टू वीवन वी तू प्लस टू डालू वन डालू टू is equals to d1 plus d2 और यही है हमारी condition of orthogonality ठीक यह क्या है हमारी condition of orthogonality ठीक यानि कि अगर कोई भी 2 sphere की equation दी हुई हो और कहा जाए कि आपको बताना है कि यह sphere हमारे orthogonal sphere है की नहीं तो आप क्या करोगे simple u1, v1, w1 u2, v2, w2 निकालोगे d1 और d2 भी निकालोगे और फिर यह आप satisfy करोगे कि 2 u1, u2 plus 2 v1, v2 plus 2 w1, w2 is equals to d1 plus d2 आ रहा है की नहीं अगर आ रहा होगा तो वो दोने sphere हमारे orthogonal sphere नहीं होगे तो अभी तक पीछे मैंने जितना भी किया इस आर्टिकल में यह वाले आर्टिकल में मतलब कुछ भी आपको याद करने की दुरूत नहीं आप बस यह फॉर्मूला याद करे रहा होगे तो आपको कंडिशन आप और निकल जाएगा ठीक आप सारे सवाल लगा पाऊगे बस आपको क्याद रखना है कंसेप्ट कि दो स्पियर और उनके कॉमन पॉइंट पर अगर हम उनके सेंटर से रेडियस किचेंगे तो उनके बीच का एंगल कित्ता हो रहती है अगर याद कर रहोगा तो आपका काम हो जाएगा तो आए चलिए इसको क्योशन सौल कर लेते हैं तो इसको आप तक नोट कर लीजिए और इसके बाद हम चलते हैं हमारे कॉशन नमबर टू के तो आयोप आपने इसको नोट कर लिया होगा ठीक पॉस करके आराम से इसको नोट कर लीजिए तो जो हमारा कॉशन नमबर एर्थ है पेज नमबर वन हंड़ेट फोर पे ठीक वह आप खुद से करेंगे ठीक है उसका सल्यूशन आप प्रोफेसर से पूछिए का कोशिश करेंगे खुद से लगाने की अब हम आते हैं पेज नमबर वन हंड़ेट पे जो हमारे कॉशन की एक्सराइज दी गई है हम उसको सौल करते हैं तो यह उस एक्सराइज का हमारा कॉशन नमबर टू है और इसमें कहा गया है कि अब अगर हम इसका 3D डाइग्राम बनाने में पड़ें या इमेजिन करें क्या है क्या क्या रहा है कि फाइंड दे इक्वेशन अब स्पीड यानि कि एक सर्कल है सर्कल हमारा कैसे बनता है ठीक सर्कल बनाने के लिए हमको एक स्पीर और एक प्लेम की दिरुवत पड़ती है कि मान लेते हैं यह हमारा वह स्पीर है कि मान लेते हैं कि यह हमारा वह स्पीर है और यह हमारा वह सर्कल है जो कि हमारे इस स्पीर पर लाय कर रहा है अब हमको क्या कह रहा है find the equation of the sphere that passes through the circle this and this यानि कि इस सर्कल से देखिए अब इस सर्कल से हमारे इंफाइनाइट मैनी स्पीर पास हो सकते हैं यह चीज आपको हमने बताई थी कौन से टॉपिक में इस स्पीर से पास कर सकते हैं इस सर्कल से पास होने वाला स्पीर जो कि हमारे यह कोई और स्पीर दिया है जो कि इस स्पीर के क्या हो 90 डिग्री एंगल बना रहा हो यानि कि इस स्पीर के जो है वो क्या हो और्थोगोनल हो ठीक मतलब आप समझ रहा है कि कितना कॉंप्लिकेटेड और इमेजिंग करने वाला डाइग्राम बनना चाहिए यहां पर फिर भी मैं अगर आपको बता दो एक सर्कल हम नॉर्मल यह सर्कल को अगर हम सिर्फ सर्कल से रिप्रेजेंट करें स्पीर और प्रेंट के इंटर्सेक्शन से ना मतलब दिखाए ठीक तो हम इसके डाइग्राम को आसान मतलब थोड़ा इजी मैनर में रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि कैसे क्या रहा है एक सर्कल से ठीक पास होने वाले स्पीर की इक्वेशन हमको एक सर्कल से पास होने वाले स्पीर की इक्वेशन हमको बतानी है जो कि हमारे इस स्पीर को और्थोगोनली कट कर रहा है तो आयोप आपको समझ में आ रहा होगा कि क्या डाइग्राम बनना चाहिए तो हमें इस स्पीर की पिछे निकाल ली है जो कि इस सर्कल से पास हो रहा हो और इस गिवन स्पीर को 90 डिग्री एंगल बना रहा हो यानि कि और्थोगोनली कट कर रहा हो चलिए हम इसको सॉल्व करते हैं इसका सल्यूशन आपका रहा है इस तरह से सबसे पहले हम क्या लिखेंगे हमारी गिवन क्या है इस7 क्याओ ली ग्राइटि ठीक, क्वामा, 3x-4y-5z-15 is equal to 0, ठीक, यह हमारा क्या है, यह हमारे circle की equation है, ठीक, अब इस circle से पास होने वाला sphere, उसकी equation क्या होगी, ठीक, ठीक, so, the equation of spheres, धेर सरिप्य, पासिंग, त्र्फू, पासिंग से Mêmeने बते कुअन है, इसका हमारे circle, पासिंगा रूए बते हैं 1, पासिंगा डिक गाला है सीच, तौ हमह महारे का्या, ठीक, ट्रूग भारे सुबब बते हैं, ठीक, यह हमारे टेक हाँ, ठीक, पासिंग तो उनकी क्या होगी हमारी x square plus y square plus z square minus 2x plus 3y minus 4z plus 6 plus lambda times of 3x minus 4y plus 5z minus 15 is equals to 0. यह हमारी क्या हो गई उनकी सारे इक्विशन हो गई जो की हमारे इस सरकल से पास कर रहे हैं तो इसको अगर हम और कोड़ा solve करके लिखें तो यह हमारा क्यासा हो जाएगा x square plus y square plus z square x अगर कॉमन लें तो प्लस थ्री लंडा माइनस तू इंटो एक्स प्लस 3 minus 4 lambda into y plus 5 lambda minus 4 into z plus 6 minus 15 lambda is equal to 0 ठीक यह आपके उस Spears की equation आगे थी अमाल लेखते की किसी पाटिकुलर value के लिए lambda की किसी पाटिकुलर value के लिए हमारा जो सब कोई एक पाटिकुलर value अगर हम रख दे रैमडा की तो हमारी यह एक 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 एक्विशन देते हैं एक्विशन नमबर 2 नौ कोश्चन अभी रेस्ट कर दे रहा हम इस स्पियर की एक्विशन की जरुवत आपको तो यह लिखे रहा हम दे रहा है तो जैसे कि उसकी जरुवत थी तो यह वाले स्पियर की एक्विशन लिखते हैं यहां पे एक्विशन आप गिवन स्पियर एक्विशन और गिवन स्पियर यह कहा है हमारा एक्स स्क्वार प्लस य स्क्वार प्लस जेद स्क्वार प्लस टू एक्स प्लस 4y-6z प्लस 11 is equal to 0 ठीक इसको हम लिख देते हैं एक्विशन नमबर 3 अब अगर हम ध्यान से रेखे तो क्या गिवन है हमको कि हमारे यह जो हमारा रहा एक्विशन स्पियर 2 है और स्पियर 3 है यह दोनों क्या है हमारा और्थोगोनल स्पियर से हैं ठीक गिवन आज स्पियर तो एंड थ्री आर और्थोगोनल सो तो हमारे पास क्या जाएगा हम यहां पर और्थोगोनलिक कंडिशन लगाएंगे यूवन यूटू यूटू प्लस टूवी वन विटू प्लस डूवन डूटू इस इक लिए यह पर और वह कितनी आजाएगी देखिए इसके में है सब इसे पहले हमको यूवन यूटू और । और यूटोवान डूवान डूटू इवान देखिए यूटू डूटू अट्यूंज देखिना होगा इसके लिए तो U1 हमारा कितना है U1 आयाता है 2 से डिवाट करा 1 V1 हमारा कितना है 4 2 से डिवाट कर 2 और W1 हमारा कितना है माइनस 3 ठीक और D1 हमारा कितना है 11 ठीक इसी तरह सही U2 हमारा कितना है इसमें अगर ले तो यह हमारा हो जाएगा 3 λंगडा माइनस 2 बाइ 2 V2 हमारा किता है 3 माइनस 4 लंगडा बाइ 2 V2 हमारा किता है 5 लंगडा माइनस 4 बाइ 2 और V2 हमारा किता है 6 माइनस 15 लंडा ठीक सिंप्ली तो यह हमारे U1, U2, V2 सबकी वैल्यू है जितने भी है अब हम यहां पर क्या करेंगे कंडिशन ऑफ और्थोगनल्टी लगाते हैं तो वह हम यहां पर यूज करते हैं सब्सक्राइब क्या होती है यहां पर लिख लेता हूं U1, U2, V1, V2, V1, W2, V1, W2 is equal to D1 plus D2 यही होती है न तो इसको अप्राइब करते हैं 2 टाइम्स ओफ U1, 1 इंटो U2, 3 लैंडा मैनस 2 बाइ 2, ठीक, प्लस टू टाइम्स ओफ V1 यहां यहां यह फिक, प्लस 2 टाइम्स ओफ V1, यहां यहां है यानि की मैनस 3 इंटुट डप्लीटू यानि की 5 लैमडा माइनस 4 वाल 2 ठीक इस इकोल स्थ डी1 प्लस डी2 यानि की 11 प्लस 6 मीनस 15 लैमडा यहां से आप लैमडा की वेल्यू निकालेंगे और उसके बाद इस एक्वेशन में रखेंगे तो हमारा जो हमें रिक्वार्ड रिक्वेशन होगी वह हमारी आ जाएगी तो यह चलिए तो अब लैंड़ा की वहले हमको सॉल्ब करनी है यह से यह तो पर जाएगा यह जाएगा थ्री लैंड़ा माइनस टू जाएगा प्लस मज़न्कस प्लस 12 सेटरवयल्ड व्याहसे लैंड़ा के लिए निकलें पंद्रा पंद्रा गया जीख और 8 उतन है जाएगा प्लैम्डा इस फ्रोलky down is 17 इदर आएगा-1 ठीक यानि की-1 यानि मारे किता रहा है यहां से माइनस1 बाइव 5 हमारा लेंडाथी वर्ल्यू आ गई ठीक हमें इस एक्वेशन पर रख देना है लेंडा ती वेल्ल्यू और हमारा जो है आंसर आजाएगा तो चलिए यह लिखे रहें देते हैं यहां पर लिख देते हैं नाओ आन या फिर वाई यूजिंग तो वैल्लिव आफ लैंड़ा इन एक्वेशन नंबर 2 वी गेट क्या मिलेगा हमको हमको मिलेगा एक्स स्क्वेर स्क्वेर प्लस य स्क्वेर प्लस जेट स्क्वेर ठीक फिर माइनस थ्री बाइफ इसको स्वाल करते हैं माइनस थ्री बाइफ माइनस तू यह जाएगा माइनस थर्टीन बाइफ फाइफ यह जाए नहीं नहीड वाइनस थर्टीन अप्स शॉस्ट करते हैं थ्री प्लस फोर एंटू पाइफ प्लस नाइंटीन अपॉन फाइफ वाई इसको सॉल्ट करेंगे तो यह जाएगा फाइफ लामिट आया नहीं कि माइनस वन है नहीं माइनस फाइफ आजाएगा ठीक यह जाएगा हमरे किता माइनस फाइफ जेड ठीक यह कितना आजाएगा सिक्स माइनस फिफ्टीन लेंड़ा माइनस थ्री माइनस माइनस प्लस जाएगा यह प्लस थ्री यह नहीं ना जाएगा प्लस नाइन इस इकोस तो जीरो ठीक यह आ गई प्लस फाइफ जड़िस्क्राइब माइनस थर्टीन एक स्ट नाइनटीन वाई माइनस फिस्टीटीप थैफ फिस्टीटीफ फाइफ जेड प्लस नाइन पाइफ जाएफ इकोस जीरो ठीक तो यह आ गया हमरा आंसर ठीक कोशन नम्बर टू का ठीक है तो चलिए अब नेक्स लेक्चर से हम जो है बाकी के कोश्चन्स और जो बाकी के कंसेप्ट है वो पढ़ाएंगे आज का लेक्चर हमारा यही पर खत्म होता है तब तक के लिए पढ़ाई करते रही है आल दा वेरी बेस्ट